यूं तो हम दुनिया भर की अचारें खाते हैं, लेकिन हेल्दी से आंवले की अचार को छोड़ देते हैं। तो आज आंवले की अचार बनाएंगे। ये टेस्ट में, स्वाद में इतनी अच्छी बनेगी कि आज के बाद आपका भ्रम टूट जाएगा।
कुछ आपके साथ आज ट्रिक्स शेयर करूंगी जिसकी वजह से अचार बहुत ही बढ़िया बनेगा। और एक और बात, इस अचार को अगर इन ट्रिक्स के साथ बनाएंगे तो ये अचार खत्म हो जाएगा, खराब नहीं होगा।
काश आंवला 12 महीने मिलता, लेकिन अभी कोई देर नहीं है, काफ़ी टाइम आएगा अभी आंवला, तो इसलिए इस अचार को ज़रूर बनाइए।
सबसे पहले हमें चुनना है आंवलों को। आंवले जब भी आप चुन रहे हैं तो ये देखिए कि उनमें कोई भी ज़्यादा गलाव या दाग धब्बे ना हो, तो कोशिश करें आंवले अच्छे लें। अब जैसे कि मैंने 500 ग्राम से थोड़े ज़्यादा 600 ग्राम के आसपास आंवले लिए हैं, जिसे मैंने बॉईल करने पानी में रखा है। अब आपका यही क्वेश्चन होगा, बॉईल ना करें तो इसके विटामिन्स ख़त्म हो जाते हैं। ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि इसमें जो कसेलापन होता है ना, उसे हम बॉयल नहीं करेंगे, अगर उसे साफ़ नहीं करेंगे तो अचार खाने में वो मज़ा नहीं आएगा और फिर बच्चे नहीं खाएंगे। इसलिए मैंने इसे उबाला है। उबालेंगे तब तक जब तक इस आंवले में मतलब सॉफ्टनेस ना आए, इसकी कलियां अलग-अलग ना हो जाएं। मतलब हम जब हाथ से दबाएं तो आराम से उन कलियों को अलग कर पाएं, इतना हमें उबालना है। मुश्किल से 10 मिनट उबालना है। अब ये जो पानी है ना, इसे हमें फेंकना नहीं है। ये आगे बताऊंगी, जो हमारा दूसरा चैनल है माँ ये कैसे करूं, तो उसमें आपको इसका यूज़ भी बताऊंगी। और ये जो इसके सीड्स अलग कर रही हूँ ना, ये देखिए ठंडा करने के बाद मैं इस आंवले को अलग अलग कर रही हूँ। 6 पीस में आराम से हो जा रहा है। और जो ये सीड्स हैं ये भी बड़ी काम की चीज़ है, इसे आप ज़रूर रखिए। ये देखिए बातों ही बातों में मैंने सारे आंवलों को पीसेस में कर दिया है। आप चाहें तो इससे भी छोटे करें या फिर इसी तरीके से ही रखें। अब एक कपड़े पर रखकर या प्लेट में रखकर इसे थोड़ा सुखा लें, करीब करीब 1 घंटा। अब बारी आती है इसके लिए मसाले। मसाले बहुत थोड़े थोड़े लगेंगे, किचन में ही जो रहते हैं वही चाहिए। जैसे कि 1 चम्मच है मेथी दाना, 1/4 टीस्पून है हींग, 1 चम्मच है चीनी, 2 टेबल स्पून है राई की दाल या राई पिसी हुई, जैसा भी आप ले सकते हैं, पीली राई, 1 छोटा चम्मच है जीरा, 1 बड़ा चम्मच है सौंफ, आधा टीस्पून है अजवाइन, आधा टीस्पून है कलौंजी और नमक है 2 से 2.5 टेबल स्पून, 2 टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। कुछ मसाले हमें सेकने हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिया है सौंफ, जीरा, अजवाइन और मेथी दाना। इन सारी चीज़ों को हमें स्लो गैस पर सेकना है, फुल गैस पर नहीं।
अगर आपके पास पीली राई या लाल बारीक वाली राई है तो उसे भी आप इसमें डाल सकते हो। मेरे पास राई दाल जो है वो कुटी हुई है तो उसे हमें पीसना नहीं होता, उसे मैंने इसमें नहीं मिलाया है। ये चारों चीज़ों को जब मैंने सेक लिया तो इसे अलग रखती हूँ ठंडा करने के लिए, क्योंकि हमें दरदरा कूटना पड़ेगा। और जो नहीं कूटना है, सिर्फ सेकना है, वो है कलौंजी और पीली राई दाल। अचार में डालने वाली आसानी से मार्केट में मिल जाती है, किसी भी अच्छी पंसारी की शॉप पर आपको मिल जाएगी। अब पहले जो हमें पीसना है उसे हम मिक्सी के जार में रखते हैं, ठंडा करने के बाद इसे पीस लेंगे। और इसी प्लेट में जो हमने दूसरी चीज़ें सेकी हैं वो भी मैं रख देती हूँ। अब बारी आती है 1 कप इसमें तेल गरम करने की। जब हम आंवले में तेल नहीं डालते, कंजूसी करते हैं, तब हम प्रॉब्लम में फंसते हैं। इतने सारे मसाले और आंवला ख़राब हो जाता है। तो कभी भी इस तरीके से गलती ना करें। मैं आपको लास्ट में बताऊंगी कि किस तरीके से कितना तेल हमारे आंवले की अचार में होना चाहिए। यहाँ मैंने उन मसालों को पीस लिया और राई दाल जो हमने सेक रखी थी उसमें ये उन मसालों को डाल दिया। यहाँ मैंने 1 चम्मच भर के चिली फ्लेक्स डाल दिया है। और यहाँ तेल जो मैंने गरम किया था धुआंधार हो गया था, गैस बंद कर दिया। जब ये गुनगुना सा रह जाए तब आप नमक, हल्दी और लाल मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए, जिससे तेल बहुत लाल रंग का हो जाएगा और बहुत ही बढ़िया हो जाएगा और सबकी सिकाई भी हो जाएगी। इसी में आप हींग पाउडर भी डाल दीजिए। नमक मिर्च का भी मॉइस्चराइज़र ख़त्म हो गया क्योंकि तेल के अंदर हमने डाला। ये देखिए गैस बंद है और ऑयल भी काफ़ी ठंडा हो चुका है। तब मैंने आंवला और ये मसाले डाल दिए हैं। आपने देखा तेल कितना बढ़िया लाल सा हो गया है ना। इस अचार में आप मिर्ची डाल सकते हैं, नींबू भी डाल सकते हैं, ये चॉइस आपकी है। ये देखिए जब आप मिक्स कर रहे हैं ना तो बहुत बढ़िया तरीके से इसमें तेल है। अब इसमें मेरा जो सीक्रेट है वो ज़रूर डालिए, 1 छोटा चम्मच चीनी ज़रूर डालिए। आप देखेंगे इस बार का अचार बहुत ही अमेजिंग बना है। अब यहाँ पर देखिए, या 1 टेबलस्पून भर के अमचूर पाउडर डालिए या फिर 2 नींबू का रस डालिए। मैं यहाँ पर 2 नींबू का रस डाल रही हूँ। ये अचार जब मैंने डाला है, जो लोग अभी तक आंवले को छूते भी नहीं थे वो लोग भी इस अचार को खाने में मज़े मज़े ले रहे हैं। 2 टेबलस्पून मैंने नींबू का रस डाल दिया। आप चाहें तो ये नींबू का रस डालने के बाद जो छिलके हैं उन्हें भी आप कट करके इसमें डाल देंगे। जैसे लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था मिर्ची के अचार में नींबू के छिलके डालने से अपने आप ही वो भी बन जाते हैं, तो ये भी कर सकते हो या फिर इन नींबू के छिलकों का कुछ और यूज़ कर सकते हो। यहाँ मैंने कुछ हरी मिर्चों को धो के सुखा के रख दिया था, कट करके इन्हें भी मैं इसमें मिला रही हूँ। बड़ी बड़ी मिर्ची है तो एक एक मिर्ची के 4-4 पीस कर रही हूँ।
आप एक बार इस टाइप का अचार ज़रूर बनाइए। आंवले की परत से लेके सीड्स तक हर पार्ट उसका काम का है, तो उसे आप बिल्कुल भी मत फेंकिए। जब भी आंवला सीजन में आए उसे कुछ ना कुछ बनाकर ज़रूर खाएं। हमारी इम्यूनिटी बढ़ाता है, हमारी बॉडी के लिए बहुत बेस्ट है, हमारे बाल, हमारे स्किन, हमारी आंखें सभी के लिए बेस्ट है। ये देखिए आंवला बनकर तैयार हो गया है। वैसे तो आप अभी भी इसे चख सकते हो, पर अच्छा रिजल्ट आपको तब मिलेगा जब आप थोड़ी-थोड़ी धूप इसे दिखा दें। मतलब जार में रखने के बाद एक-एक घंटा अगर धूप में रख देंगे तो 8 दिन में इतना बढ़िया तैयार हो जाएगा कि आप साल भर तक इसे रख सकेंगे। मैं आपको पूरी तरीके से दिखा रही हूँ कि किस तरीके से मसाला उसमें चिपटा है, किस तरीके से सुंदर लग रहा है। और किसी भी जार में रखें वो जार सूखा होना चाहिए, ये बहुत ही ज़रूरी है। अगर जार में स्मेल है तो मैं टाइम टू टाइम आपको बताती रहती हूँ, हमारा जो दूसरा चैनल है माँ ये कैसे करूँ कि जार की स्मेल कैसे ख़त्म की जाए। अभी लास्ट टाइम मैंने बताई थी, कई बार जार में स्मेल होती है तो उसका भी बहुत ज़्यादा गंदा रिजल्ट मिलता है। तो जार में स्मेल नहीं होनी चाहिए, सूखा जार होना चाहिए जिससे हमारी अचार ख़राब ना हो। ये देखिए जब मैं ये अचार डाल रही हूँ इस जार में ऑयल बिल्कुल ऊपर तक आ गया है। अब इस अचार को नीचे दबा के जब आप कैप लगाओगे तो ये अचार कभी ख़राब नहीं होगा, क्योंकि इसके ऊपर तक ऑयल है तो ये अचार ख़राब होने का कोई चांस ही नहीं है। मेरे व्यूअर्स जब भी मुझे ये कहते हैं कि हमारा अचार ख़राब हुआ, ख़राब हुआ, तो अचार ख़राब होने के हम खुद जिम्मेदार होते हैं। कहीं ना कहीं गलती कर बैठते हैं, या तो चम्मच गीला डालते हैं, या जार सही नहीं है, या फिर ऑयल नहीं है। तो इस तरीके से अगर आप अचार को सही तरीके से रखेंगे तो अचार कभी ख़राब नहीं होगा, आपकी मेहनत ख़राब नहीं होगी।
जब इस तरीके से आप अचार बनाएंगे ना तो बच्चे भी आराम से खाना शुरू कर देंगे। पराठे के साथ, पूड़ी के साथ बच्चों को इस अचार को ज़रूर चखाइए। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और इस आंवले के अचार को बनाना बिल्कुल ना छोड़िए।